साथियों, ये सिक्राय विधान सबाच्छेत, ये दोसाजिला, ये पूरा इलाका यहां के छेत के लोगों ने हमेशा से कॉंग्रेस पार्टी का साथ दिया है। में रहा हूँ और आपने हमेशा हमारे हाथ की पहचान है, इस हाथ की पहचान को आपने हमेशा बरकरार रखा और हमेशा बोट और समर्थन दे कर हमको ताकत दी है। में लोगों को, यहां की जनता को, यहां कर विशेशूप से किसानों को जो दिक्तों का सामना करना पड़ रहा है, वो सिर्फ इसलिए करना पड़ रहा है कि केंद की सरकार बेद भाव की बावना से काम कर रही है। केंद की सरकार में 25 के 25 मंत्री भाचपा के हैं, पूर भहुमत की सरकार है, पदान मंत्री मोदी जी ने अजमेर में आकर राजिस्तान में एक नहीं दो दो बार कहा था कि ERCP की परियोजना को हम राष्ट परियोजना गोशित करेंगे। अब उनके मंत्री और सांच, उनकी सरकार सिर्फ कॉंग्रेस की सरकार यहां पर है, इसलिए हमारे किसानों के साथ बेदबाब कर रहे हैं। चार प्रदेशों में चुनाव है मद्यप्रदेश में 36 गड़ में तेलंगाना में अभी प्रियंक्या जी और आदर राहूल गांदी जी तेलंगाना में देख दिन पहले वहां पर सब लोग मान चुके हैं कि कॉंग्रेस की लहर चल रही है प्रचंड बहुमत के सार हम कि नहीं से इस परिपाटी को तोड़ना पड़ेगा बेरों भाईयों इसकाम को आप लोग कर सकते हैं सिकराए के लोग कर सकते हैं और आप लोगों पर मैं सistent हूख मानता हूँ कि मेरा एक विशेष अधिकार है इस छेट के लोगोंने इस जिले के लोगोंने हर कौम बिराद आपका बीच सांचत रहा और मुझे आदे प्रेंका जी मैं पहली बार यहां चुनावने आया 2004 में मेरी चुनावी सवा थी सोनिया गांधी जी भी शेष सूप से यहां पर आई थी दौसा कॉलिज में हमारी सवा थी उनकी सबा से जो आशिरवाद हमको मिला मुझको मिला मैं मातर 26 साल की उमर में यहां से सांचत बन कर गया था मैं आज इस मौके पर सुनिया जी का भी और छेट की जन्ता का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं क्योंकि दौसा की पहचान आज देश भर में कॉंग्रेश के एक मजबूत गड़ के नाम से हो गई है और आप लोगों का श्रेज आता है इसलिए आपकी जिम्हेदारी बढ़ गई है आपका दाई तो बढ़ गया है पूरा देश देख रहा है कि राजिस्थान की जन्ता किस करवट बदलेगी जब मुश्किल समय आता है आप लोगों ने मुझे और हम सब को आशिरवाद दिया प्यार दिया जब दिक्कत का समय आया अच्छे समय में खुशियों में सब सामिल होते हैं लेकिन दुख परिशानी कठनाई में सिरफ अपने सामिल होते हैं और यहां का जो संबंद है इस मिट्टी का यहां के लोगों का वो इस जीवन में तो तूटने वाला नहीं है और मैं तो अगले में नहीं टूटने दूँगा ना आपको वाला करकर जाता हूँ और आज प्रियंका जी मारे बीच में आई हैं राहुल गानी जी मारे बीच में याता करकर गए थे इस छेट के जनता ने हमेशा कॉंग्रेस पार्टी को मदद कर यह ताक कर दी है हम लोगों ने बड़िया काम किया है आपके बीच में जो विकास हुआ है हमारे मंत्री जिले के दो दो तीन तिन मंत्री हैं विधायक हैं सब ने मिलकर आपका विकास किया है आज हम उमीदाब से करते हैं कि सबा के बाद एक ऐसी लहरे जिले पुरे छेतिम होनी चाहिए कि एक-एक सीट कॉंगेस पार्टी जीतका जानी चाहिए एक-एक सीट पर यहाँ पर उमीदाब कॉंगेस पार्टी जीतना चाहिए किसी का अगर को नंबेद है भी छोटा मुटा उसको भूल जाओ और जैसा राहूल गांदी जी बोल रहे हैं नफरत की दुकान में, नफरत के बजार में मुहबत की दुकान खोलनी है अब तो मुहबत की चर्चा कल भी हो गई आज भी हम लोग कर रहे हैं मुहबत आपस में जोड़नी है सब लोगों को साथ लेकर चलना है और प्यांका जी आपके हर बार राजस्तान बराने से कॉंग्रेस का वोट लगातार बढ़ता जा रहा है बाजपा के लोग चिंतित हैं परेशान हैं घबराए हुए हैं समझ में नहीं आ रहा किसको कहां पर टेकर दें वो सब लोग जानते हैं कि इस बार कॉंग्रेस मजबूती से चुनाव लड़े है सब एकता से चुनाव लड़ेंगे और भाजपा की जूट और पाखंड की राजनीत को समाब करने का जो शान आएगा वो 25 रिवंबर को जब वोट पढ़ेंगे एक एक वोट कॉंग्रेस पार्टी को मिले ताकि भारी भारी भहुमत के साथ राजिस्थान में वितिहास कायम करें और कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनाएं मैं एक बार पुने है प्रेंका जी आपका स्वाग करता हूँ दोसा की जनता हमेशा पलक पावडे बिचाए चाहे सोनिया जी हो चाहे राहूल जी हो चाहे आप हो आपकी बात को हम लोग कभी इंकार करने वाले नहीं है आप आवान करके चले जाओ सारी की सारी सीट करूंगे इस पाटी की जोली में जाल कर देंगे यह मैं आपको जनता की तरह साश्वास अदे सकता हूँ